हाई दोस्तो टेक्णिकल सीम टेक में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम एक न्यू वीडियो लेक्टिया आए हैं जिसमें आज हम आपको बताने वाले हैं कि ये एक चार मोडूलर बॉक्स बे दो स्वीच और एक सोकेट का कैसे कनेक्शन किया जाता है इसमें जो दो स्वीच लगेगा और एक सोकेट लगेगा सबसे पहले मेटेरियल ले लेते हैं देखिए एक मेरा ये सोकेट हुआ ये दो स्वीच है ये भी दोनों आपका शीख एमपीर का है तो सबसे पहले चलिए इसके मोडूलर बॉक्स के ढकन को हटा लेते हैं इसके से connection किया जाता है तो देखे पहले हम डाइगराम से आपको बताते हैं यह आपका स्वीच है यह स्वीच के नीचे लेवाले हिससे जो टर्मिनल है यह दोनों टर्मिनल इसमें आपका फेज वायर लगेगा और यह आपका अर्थिंग के लिए है एक न्यूटल के लिए है और य ओले चलिए हम एक वायर लेता है वायर लेकर करनेक्षण करते हैं देखें दोस्तों यह दार्यको फेज वायर इसमें लग गया है अब शोकेट के लिए हमको फेज लेना है तो स्वीच के अगले वायर टर्मिनल जो ऑग lei वहां से हमको फेंज लेना होगा, इसका हम खुल लेना होगा, तो फ्ला सर इसका कैसे इक कप करम लिए क्थ्रूप को डिला करना होगा, ओंच लिए इस को दीला करके देखे एक वयर पर बच्चा हुआ है उसको हम बॉल्ब के साथ कनेक्ट करेंगे लिए सबसे पहले हमको एक बॉलब लेना होगा होड़र ले लिए हैं हम होड़र में दो टर्मिनल है दो वार लगा दिए और ये देखिए मेरे पास रेड़ वायर नहीं है जिसका रण हम फीला को फेज बनाएंगे, तो फीला वायर जो है दोस्तों ये स्विच के उपर वाले टर्मिनल पर लगेगा, इस टाइप से, इस टाइप से उपर वाले टर्मिनल पर लगा देना है, और इसके इस लूप को अच्छी तरह से परपर तरिके से इसको टाइट कर दर रहता है तो ये जो मेरा नवायर बसट इसको आइप से गनेक करना, और इसके साथ परपर तरिके से पर लगा देना होगा, देखिए दोस्तों, मेरा socket लगए पूरा हो गया है, इसे ball का भी connection हो गया है, यह जो neutral wire है, socket के साथ जो neutral नहीं है, उसके साथ loop करके इसमें tape मार दिये है, अब देखिए, यह मेरा socket है, यह दो switch है, और यह जो मेरा दो wire देख रहे हैं, यह मेरा neutral phase है, इसले neutral phase को हम connect करते हैं, एसी supply के साथ, 240 ball एसी supply के साथ connection करके देखते हैं, देखिए दोस्तों मेरा connection तो पूरा हो ही गया है, अब देखिए हम bulb holder को लगा करके आपको दिखा रहे है, यह मेरा bulb holder लगा हुआ है, connection भी हो गया है, यह मेरा socket है, तो चलिए हम पलटके दिखाते हैं, यह देखिए मेरा socket, यह switch है, यह जो आपका सवीच है। यह आपका सवेट के लिए है और यह सबसे परले हम देखते हैं बॉल्ब जाल जा करके, देखें दोस्तों मेरा बॉल्ब जल गिया है। इस तरह से आपके के कीज़ेगा और यह switch socket के लिए तो चलिए देखिए इसमें भी हम test करके देख लेचे हैं देखिए इसमें भी फेज वायर आपका फेज आ रहा है तो हमेशा देखिए अगर दोस्तो सोकेट के राइट साइड में फेज आना चाहिए और लेफ साइड में इसका न्यूटल आना अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरा वीडियो को like subscribe कर देज़े दोस्तो बेल आइकन को पूछ कर देज़ेगे जिसे मेरे आने वाले new वीडियो का notification आपको मिलता रहेगा मेरा वीडियो देखने के लिए thank you दोस्तो